बही आप कभी भी Google पे जाओ या YouTube पे जाओ और सर्च करो How to make money online हर एक content creator चाहे वो YouTuber है या blogger है आपको हमेशे recommend करेगा कि आप एक blog start कर लो तो क्या blog से वाकई इतनी कमाई की जा सकती है और क्या बिना laptop के या बिना computer के एक blog सिर्फ mobile phone से create किया जा सकता है कोई से भी mobile phone हो मेरे पास आलंगी iPhone है आपके पास अगर normal से Android phone भी है तो भी आप क्या उससे blog बना सकते हो आंसर है हाँ बस थोड़े बहुत challenges थोड़े बहुत दिक्कते आएंगी आपके सामने जैसे की laptop यह जो computer होता है basically बड़ी screen है, keyboard भी होता है उसमें और mouse भी होता है आप easily customizations कर पाते हो वही mobile phone में छोटी सी screen है, छोटा सा keypad आयाता है, mouse होता नहीं है Customizations में बस दिक्कत आती है, बट इस problem को भी आज मैं resolve कर दूँगा आप अपने mobile phone में Hindi में ही अपना blog राइट कर पाऊगे आपका जो keypad है basically वो तो English में होता है जैसे आप WhatsApp पे type करते हो ना, जैसे मानलो आप type करोगे आप कैसे हो तो WhatsApp में क्या लिखोगे, डबल अपी के आईसे हो, ऐसा लिखते हो बट जब आप blog के case में ऐसे लिखोगे आप कैसे हो, डबल अपी के आईसे हो तो अपने आप पूरा का पूरा text हिंदी में convert हो जाएगा आप हिंदी blogging बहुत easy तरीके से अपने mobile phone से ही आज की rate में कर पाऊगे और मैं आपको practical सारे चीज़े करके दिखाऊँगा blog बनाना तो आसान है, blog बनाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है बट important यह है कि blog successful होना चाहिए, आगे चलके उससे कमाई भी होनी चाहिए मुझे मालू में आपको blogging में कुछ नहीं आता है इसलिए मैंने पूरा plan आपके लिए ready रखा है इस पूरे plan को step by step हम follow करेंगे तभी आप एक successful blogger बन पाऊगे सबसे पहले चीज, what is a niche हमें एक niche choose करना होगा niche basically होता क्या है niche एक category है, एक topic है आप हर एक चीज़ के बारे में नहीं लिख सकते हो आप किसी एक topic के बारे में ही अच्छा blog article लिख सकते हो तो आपको एक niche पहले choose करना होता है जैसे for example automobiles है, यह cryptocurrency है automobiles, गाड़ियां होती है cars होती है, bikes होती है heavy vehicles होती है, commercial vehicles होती है trains वगरा होती है, सब कुछ automobiles में ही आजाता है, आप हर एक vehicle के बारे में, हर एक गाड़ी के बारे में एक blog start कर सकते हो और आपको अच्छा खाधा traffic भी मिल सकता है यह एक evergreen topic है लोग 12 महीने सर्च करते रहते हैं गाड़ियों के बारे में, वहीं अगर आपको automobiles में interest नहीं है, आपको cryptocurrency में interest है, जैसे bitcoins वगरा होते हैं या जितने भी cryptocurrencies हैं तो उसके specific topic के उपर आप एक blog start कर सकते हो, और भी other topics हैं जैसे के health niche पर आप start कर सकते हो आप सिफ health के बारे में लिख सकते हो exercise वगरा आप उसमें mention कर सकते हो तो basically यह सारे niche होते हैं अब माल लेते हैं, automobiles आपने एक niche choose किया है, आप automobiles के उपर अपना blog start करना चाहते हो लेकिन automobiles तो बहुत बड़ी industry है automobiles में cars भी आती है bikes भी आती है, trains भी आती है commercial vehicle भी आते है जो bulldozer वगरा है, jcb machines वगरा है सब कुछ आता है, क्या आप सब के बारे में लिख लोगे, नहीं लिख पाओगे इसलिए हम automobiles category को भी divide कर देते हैं, micro niches में यह basically एक broadness हो गया अगर इसको हम divide करें और भी micro niches में, तो basically car एक micro niches हो सकता है आप सिर्फ cars के उपर ही एक blog start कर सकते हो, या आप सिर्फ bikes के उपर, अगर आपको motorbikes का interest है, तो motorbikes के उपर आप एक बढ़िया सा blog start कर सकते हो, या फिर आजकर electric vehicles का बहुत ज़ादा craze चल रहा है market में, electric cars market में आ रही है, electric motorbikes आ रही है, तो आप electric vehicles के उपर भी एक micro niche blog start कर सकते हो, वहीं अकर हम बात करें cryptocurrency के, माल लिज़र में, cryptocurrency अपना एक niche choose किया है, तो उसके अंदर कौन से micro niche आते हैं, bitcoin आता है, आप सिर्फ bitcoins के उपर एक blog start कर सकते हो, आप सिर्फ ethereum के उपर एक blog start कर सकते हो, ऐसे कई सारे और भी cryptocurrencies हैं, तो आपको decide करना पड़ेगा, कौन सा micro niche आपको ले करके चलना है, और यही एक बड़ी important चीज है, जो starting में नहने blogger mistake कर देते हैं, लोग बस सोचते हैं, लिख दो, बस कुछ भी लिख दो, अपने blog की उपर, अपनी website की उपर, वो rank कर जाएगा, ऐसा नहीं होता है, हमें proper planning लेकर चलनी होती है, ठीक है, अब मान लेते हैं, हमने यहाँ पे cars एक niche choose किया है, हमारा जो micro niche रहेगा, जिसके उपर हमें blog start करने वाले हैं, वो है cars, अब cars niche में basically लोग क्या search करते हैं Google पे, अगर हमें पता चल जाए, कि लोग क्या keyword Google पे type करते हैं, और उसी keyword को target करके अगर हम article लिखें, तो maximum chances है कि वो article Google पे rank कर सकता है, हमें traffic मिल सकता है, और Google Adsense से आगे चलके earning हो सकती है, ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं अपने keyword research module की तरफ, अब keyword research कैसे की जाए, हम अपने दिमाग से तो नहीं सोच सकते हैं, कि car industry में लोग किस-किस keyword को Google पे type करते हैं, तो हम यहाँ पे keyword research tool का use करेंगे, जैसे एक free tool है Ahrefs, Ahrefs एक paid tool है basically, लेकिन इसको हम कह सकते हैं freemium है, free version भी है, paid version भी है, हम यहाँ पे Ahrefs का free version यूज़ करेंगे, जिससे हमें keyword ideas मिल जाएंगे, आगे चलके जब आपको blog successful हो जाएगा, थोड़ी बात कमाई शुरू हो जाएगी, तो आप चाहो तो SEM rush का paid keyword tool भी यूज़ कर सकते हो, अभी तक का industry का सबसे बढ़िया tool खेर यही है SEM rush का आपको 14 days का trial का link भी वीडियो का description में मिलेगा, बिना credit debit card के आप free of cost 14 days तक SEM rush भी यूज़ कर पाऊगे फिलाल अभी हम Ahrefs को यूज़ करेंगे so अभी हमने open कर लिया Google Chrome अब यहाँ पर एक website open करेंगे ahrefs.com ठीक है, इस website का आपको open कर लेना है then after scroll down कीजिए और हमें जाना होगा footer में now footer में यहाँ पर आपको एक link मिलेगा keyword generator free SEO tools केंटर दिख रहा होगा इस link पर आप click करोगे और आपको इस तरह की screen दिखाई देगी now यह है free keyword generator tool by ahrefs, इसको हम बिल्कुल free of cost use कर सकते हैं, अब जैसे हमने cars niche choose किया है, cars related हमें keywords find out करने हैं जो लोग वाखे Google पर सर्च करते हैं तो आप क्या करोगे, enter keyword वाले box के अंदर, ऐसा कुछ type करते हैं, best cars ठीक है, इतना मैंने type कर दिया दूसरा option आपको यहाँ पर दिख रहा होगा country वाला, United States selected है, हमें यहाँ पर United States को हटा करके, और find out करना है, इंडिया so इंडिया कहा है यह रहा इंडिया, अभी हमें results चेक करने हैं, इंडिया के लिए कि cars related, ऐसे कौन-कौन से keywords हैं, जो लोग इंडिया में Google पे हर महीने type करते हैं find keywords पे आप click करोगे, अगर आपके सामने capture आता है, तो उसको simply आप जो भी चीज़े मांगी जाएंगे उसको check कर देना, now यहाँ पर देखो the first 100 keywords out of 5270 best cars से related तकरीबन 5270 keywords हैं, जिसमें से top के 100 keywords यह हमें दिखा रहा है अभी सबसे पहला keyword हमें दिख रहा है best cars under 10 lakhs यह पूरा एक keyword है, जिसे लोग Google पे हर महीने type करते हैं, और कितनी बार type करते हैं, 29,000 वार यह आपको volume दिख रहा है ना basically यह search volume कहलाता है, हर महीने लोग Google पे कितनी बार इस keyword को 100 में से हर एक keyword को कुछ marks दिए जाते हैं, कुछ ratings दिजाती हैं अगर ratings ज्यादा है, जैसे 99 होता, 80 होता, 70 होता यह 60 होता, 100 के अगर करीब में होता ना, तो ऐसे keyword पे rank कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है, बट ऐसे keywords जिसकी keyword difficulty बहुत कम है जैसे 0 है, 1 है, 2 है 20 है, यह 30 के नीचे है तो उन keywords पे आप easily rank कर सकते हो, तो यहाँ पर basically जो first keyword है, best cars under 10 lakhs, इसकी जो keyword difficulty है वो 26 है, तो इस पे हम rank कर सकते हैं, हलाग कि starting में मैं आपको recommend करूंगा कि आप ऐसे keywords को target करो, जिनकी keyword difficulty 20 से नीचे है जैसे कि मुझे keyword देख रहा है best cars under 7 lakhs, ठीक है इस keyword की जो KD है keyword difficulty वो है 7 100 में से सिर्फ 7 है, और इसका search volume भी अच्छा खास है, 8700 search volume है, तो आप इस keyword को ले करके अपना article लेख सकते हो, तो यहाँ पर कई सरे keywords आपको देखने को मिलेंगे, जो KD है न, basically हो, जो search volume है यह starting के 10 keywords का ही बस आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि हम यहाँ पर free tool use कर रहे है, बाकी other keywords के ideas तो आपको यहाँ से मिल जाएंगे, लेकिन keyword difficulty आपको देखने को नहीं मिल पाएगी, फो उसके लिए आपको paid plan लेना पड़ेगा, इस starting में recommend मैं आपको नहीं करूँगा, तो चलो यहाँ पर एक काम करते हैं हमारा main keyword हो गया, best cars under 7 lakhs इसको आप कहीं पर लिख कर लेना, तो मेरे पास एक paper है, उस पर मैं फटाफट लिख लेता हूँ best cars under 7 lakhs, ठीक है तो अभी फिलार हमने keyword research करना भी सीख लिया है, आपको यहाँ से keyword के ideas मिल जाएंगे, अब हमारे plan के हिसाब से अगला काम क्या है हमें blog setup करना है, अपना blog setup करना है, फिर उसके बाद ही उस पर article हम लिख पाएंगे, तो blog setup में पहली चीज होती है domain name दूसरा होता है web hosting, यह दो चीज़े क्या होती है, इसको मैं अपने computer screen पे आपको समझाता हूँ, जैसे आप कभी भी अगर Amazon से shopping करते हो, आप क्या type करते हो, amazon.in यह amazon.com तो यह amazon.com यह amazon.in जो है, basically यह domain name होता है, domain name आपकी website यह आपके blog का नाम होता है, दूसरी चीज़ होती है web hosting, अब web hosting क्या है अब यह amazon.com basically e-commerce website है, हम किसी एक blog को open करते हैं, जैसे की, मेरा ही blog है websoft global.com मैंने open किया, blog वाले page पे चलते हैं और यहाँ पर जैसे माल लो मैं एक यही वाला article चलो open कर लेता हूँ, मैंने एक post लिखा हुआ तो कुछ time पहले, मैंने इस post को open कर लिया अभी right now अगर आप देखोगे इस post पे basically एक image लगी है, image का कुछ size होता है text मैंने लिखा है, फिर से मैंने अपनी photo यहाँ पे लगा रखी, इसका भी कुछ size होगा, इस पूरे text का भी कुछ ने कुछ size होगा, अगर मैंने कोई यहाँ पे video include कर दिया तो वही उसका भी कोई ने कोई size जरूर होता overall अभी तो सिर्फ यह एक post है हम अपने blog पे 100, 500, 200, 1000 ब्लोग post लिखते हैं, अब इसमें images भी use करेंगे, videos भी use करेंगे इन सब का कुछ न कुछ size तो होता है overall देखा जाए, हमारे पूरे blog का एक size हो गया, अब अगर हमें अपने blog को internet पे रखना है तो हमें internet पे web space की जरूरत पड़ेगी, web space कौन provide करता है, web hosting company ही provide करती है domain name आपके blog का नाम है web hosting, internet पे आप अपने blog के लिए space purchase करते हो, यह दो चीज़े हमें हमेशा purchase ही करनी होती है और बस यही एक investment है जो blog में करना पड़ता है, ठीक, अब वैसा थे internet पे कई सारी companies हैं, जो आपको domain name भी बेचती है, web hosting भी provide करती है, तो कौन सी web hosting हमें लेनी चाहिए, किस company के साथ हमें जाना चाहिए, market में बहुत सारी company है, मैं आपको starting में recommend करूंगा, ऐसी web hosting choose करना, जो सिर्फ सस्ती ही ना हो, खाली सस्ते के चक्कर में मत जाना कई बार आप बहुत सस्ती hosting ले ले लेते हो तो भाई वो चीज लॉस्ट नहीं होने चाहिए, ठीक है तो अब ऐसी कौन सी web hosting है, जिसका price कम है और service अच्छी है, market में काफी popular एक hosting है hostinger, h-o-s-t-i-n-g-e-r.in, ठीक है अभी राइटना hostinger पे black friday sale भी चल रही है तो अगर आप अभी web hosting लेते हो hostinger से तो almost 80% का आपको discount तो मिलेगा ही प्लस additional मैं आपको 10% कूपन कोड और दूँगा जिससे आपको additional 10% का discount भी मिलेगा प्लस additional 5 plugins, जो के paid plugins हैं absolutely free provide करूँगा जो आपकी blogging journey में काफी help करने वाले हैं तो अब आपको web hosting लेने के लिए आपने mobile phone उठालो सबसे top पे type करना s-a-d-d-a-m-saddam-kasim.com forward slash hostinger जैसी आप go करोगे, वापस आप hostinger के dashboard पे आ जाओगे right now यहाँ पे claim deal का button दिया हुआ है simplest पे हम click करेंगे अब hostinger पे तीन plan है सबसे पहला plan तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो कि है premium plan जिसी cost almost घटके अभी right now 129 रुपे पर मन्थ हो गई है वैसे हर मेंदे अक्रीबन 149 रुपीज पर मन्थ होती है बट अभी 129 रुपीज पर मन्थ है इस plan में आप 100 websites बना के internet पे launch कर सकते हो मतलब 100 different domain के साथ आप blogs बना सकते हो एक ही वेब hosting में इससे बड़िया web hosting मुझे और कोई नहीं लगती है दूसरी चीज आपको total 100 GB का SSD storage मिलता है weekly automatic backups बनते रहते हैं कभी मान लोग गलती से आपका blog वगरण delete हो गया तो weekly backup को आप restore भी करवा सकते हो then after free business emails मिलते हैं हर एक blog के लिए आप 100 business emails बना सकते हो कोई भी hosting इतने options आपको नहीं देती है unlimited free SSL भी मिलता है SSL क्या बवाल है सबसे top में देखो यहाँ पे यह आपको देख रहा है log symbol domain name के आगे जैसी मैं इस पर click करूँगा लिख के आता है connection secure तो यह basically padlock symbol कहलाता है और यह HTTPS protocol है आपको हर एक blog के लिए हर एक domain के लिए free of cost SSL certificate मिलेगा other hosting companies पैसे charge करती है आपसे SSL के hostinger में बिल्कुल free of cost आपको मिलता है और Google की तरफ से भी यह mandatory है कि अगर आप कोई भी blog चला रहे हो और इसको आप rank करवाना चाहते हो तो आपके blog पे SSL install होना ही चाहिए hostinger में आपको बिल्कुल free मिल जाता है एक कमाल की चीज़ यह है कि hostinger में आपको domain name बिल्कुल free मिलता है किसी other hosting भी आप जाओगे तो आपको पैसे बे करने पड़ते है 800 और 900 रुपे per year का domain name होता है hostinger के हर एक plan में कम से कम 12 महीने का plan होना चाहिए आपको एक domain अपने blog के लिए बिल्कुल free of cost मिलेगा इससे किफायती hosting और कोई नहीं हो सकती है यह रहा premium plan दूसरा है business plan आप premium ए business कोई से भी plan चूज़ कर सकते हो दोनों में difference बस इतना है पहले तो पैसे कई difference है वो 129 रुपीज पर मंद का है बिजनस plan का जो regular price होता है 269 रुपीज पर मंद होता है बट अभी Black Friday sale में 249 रुपीज पर मंद है तीन महीने की hosting तो बिल्कुल free मिलती है इसमें भी आप 100 websites या 100 different different blogs तो बनाई सकते हो along with that 200 GB का NVME storage मिलता है SSD का upgraded version है speed 5 times से ज्यादा आपको मिल जाती है मतलब आपके blog 5 गुना ज्यादा fast load होंगे बाकी free business email से मिलते है SSL मिल जाता है bandwidth मिल जाती है free domain तो मिलता ही है along with that free CDN content delivery network जिसकी help से आपके blog का content आपके जो readers हैं जो users हैं उन तक बहुत fast deliver होता है काफी सारी और भी advanced चीज़े है जैसे कि business plan में आपको enhanced DDoS protection मिलता है आज कल लोग blogs पे basically DDoS attacks करवाते है hostinger के business plan में आपको enhanced DDoS protection बगरा मिल जाता है तो जो भी plan आपको सही लगे premium को budget है premium ले लेना business का budget है business ले लेना मेरे end पे मैं business plan को choose करूँँगा add to cart पे click करते है now अब हम आगे cart page पे यहाँ पे आपको period चूज़ करना होता है जो आप web hosting लेने वाले हो वो web hosting 48 months की लेना चाहते हो मतलब 4 साल के ले web hosting अब लेना चाहते हो 4 साल के plan लेने में बहुत बड़ा फायदा है पहला सबसे बड़ा benefit तो यह है देखो अभी right now black Friday sale चल रहा है जिस वक्त मैं इस video को record कर रहा हूँ अभी है 31st of October और I think यह पूरा November तक black Friday sale चलेगा अगर आप black Friday sale में web hosting purchase करते हैं तो जब भी next time आप renewal करोगे उस time फिर से black Friday sale ही आ गई होगी तो आपको जो renewal होगा ना वो sale price पे ही होगा तो आपको हमेशे discounted price ही pay करना है पहले चीज़ तो यह है दूसरा benefit 48 months की web hosting लेने का यह है कि मान लो अभी आपने web hosting ले ली है सस्ता price है next year hosting का price double हो गया triple हो गया तो आपकी pocket पे कोई extra फर्क नहीं पढ़ने वाला है आप 4 साल की hosting एक साथ ले चुके हो अब आप 4 year के बाद ही renew करवाओगे तो यह काफी सारे बड़े-बड़े benefits है अगर आपका 48 months का budget नहीं बैठता है तो आप 2 साल की hosting भी ले सकते हो यह भी option है आप 12 महीने की hosting भी एक साथ ले सकते हो बट एक महीने की hosting मत लेना एक महीने की hosting पहले चीज़ तो यह है आपको सबसे महंगी पड़ेगी 699 रुपे इसमें आपको domain name free रही मिलेगा प्लस जितने भी मैं additional plugins मैं आपको देने वाला हूँ जैसे Elementor Pro है या Generate Press Pro plugin है और भी जो other plugins हैं वो आपको इस plan को लेने पे नहीं मिलने वाले हैं तो कम से कम 12 महीने का plan लेजिए या सबसे सही रहेगा 48 months का plan ठीक है हमने right now 48 months का plan चूज किया है scroll down करेंगे अपना account create कर लेना या तो manually अपना email address पुट करना password पुट कर देना या फिर आप social sign up भी कर सकते हो Gmail या Facebook के जरीए that is completely up to you अगर आप India से इस वीडियो को देख रहे हो तो India में जितने भी payment methods available है फिर चाहें वो credit card है, debit card है, UPI है, net banking है सब कुछ यहाँ पे available मिलेगा एक और important चीज़ आपको बताना चाहता हूँ अगर आप UPI या Paytm payment method चूज करते हो अमान लो आपका जो billing price है वो 5000 रुपए है या 6000 रुपए है मतलब checkout पे आपको 5 या 6000 रुपए या जो भी price आपको checkout page पे दिखा रहा है बट जब आप UPI app open करोगे न तो वहाँ पे 10,000 रुपए दिखाता है वो 10,000 रुपए उसी message का part होता है बट आपके account से उतना ही amount कटेगा जितना amount आपके checkout page पे show हुआ था चाहें वो 3000 रुपए था, चाहें वो 5000 रुपए या 7,000 रुपए था UPI app में अकर 10,000 रुपए दिख रहा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि 10,000 रुपए आपके account से कटेगा और यह बात मैं Hostinger के customer support से पहले ही कर चुका हूँ यह confusion UPI और Paytium या phone पे वगरा में ही आता है तो make sure आपको confused नहीं हो ना, आराम से payment कीजिएगा जितना amount checkout page पे था उतना ही कटेगा आगे बढ़ते हैं, हम मान लिजे मैंने यहाँ पे credit card चूज किया है तो मैंने simply सको select कर लिया, then after यह आपके सामने billing form आ गया एक बार अपना order review कर लो, 48 months की web hosting, 11,952 रुपए की पढ़ती है चार साल के लिए daily आपको backups भी मिलेगा, इसमें एक्स्ट्रमंद की hosting मिल जाती है domain name एक साल के लिए free मिलेगा, जो domain name होता है बस first year के लिए free होता है next year से आपको renew करवाना पड़ेगा, और इसमें एक अच्छी बात और भी होस्टिंगर में domain who is privacy protection भी मिलता है, यह क्या चीज है, जब आप hosting खरीदते हो, domain register करते हो तो आप अपनी personal details provide करते हो, आपका पूरा नाम है, phone number है, address बगरा है वो detail इंटरनेट पे available रहती है, कोई भी उस detail को निकाल सकता है यह जो domain who is privacy protection है basically, यह आपकी personal detail को internet से hide कर देता है तो कोई भी आपी personal detail निकाल नहीं पाएगा, other web hosting company इसका अलग से charge करती है hostinger में आपको absolutely free मिलता है, अब इस form को fill up कर देना अब यहाँ पे अगर आप total price देखोगे including tax तो कितना पढ़ रहा है, 14,103 रुपए 4 साल की web hosting का अब एक coupon code apply करना है, आपको simply यहाँ पे type करोगे, SADDAM और 7, कोई space नहीं रहेगा बीच में apply करने में आपको additional 10% का और discount मिलेगा, यह देखो अब आपका amount कितना दिखा रहा है, 12,693 इंडियन रुपीज तो इस coupon code को आप use कर सकते हैं, आप किसी भी country से इस वीडियो को देख रहे हो आपको भी Elementor Pro और other premium plugins मिलेंगे, प्लस 10% के discount मिल जाएगा पहला step आपको मेरा affiliate link यूज करना है, SADDAM KASIM.com forward slash hostinger जो process मैंने बताई है, उसको follow कीजिएगा, at last coupon code apply कर देना अब आपको premium plugin कैसे मिलेंगे, भाई आपने मेरा affiliate link यूज किया है, हम सभी जानते हैं affiliate sales पर थोड़ा बहुत commission हमें मिल जाता है, तो अगर आपने मेरा फायदा करवाया तो definitely आपका फायदा भी होना चाहिए, इस video के description में मैंने एक form का link दिया हुआ है आपको simplest form को fill up कर देना है, वहाँ पर आपको proof के तौर पे एक snapshot upload करना होता है जब आप hostinger से web hosting purchase करते हूँ, तो hostinger वाले आपको confirmation mail भेजते हैं कि हाँ भई, आपने ये वाला प्लैनम से खरीद आए, उसका photo click कर लेना या screenshot ले लेना form में आपको वह screenshot upload करना होता है, जैसे आप upload करके form को submit करोगे, मेरे team verify कर लेगी और within a minute आपको download link email पे या WhatsApp पे मिल जाएगा, ठीक है तो इस तरह से आप basically इस Black Friday sale पे अच्छे खासे benefits उठा सकते हो and फटा-फट होस्टिंग ले लीजिए, बिना होस्टिंग के आप blog run नहीं कर पाओगे blogger भी एक option है बर blogger उतना reliable नहीं है, wordpress पे अगर blog start करते हो तो काफी ज़्यादा फायदे है ठीक है, तो अभी right now हमने अपने plan के हिसाब से, वापस चलते हैं एक बार plan के हिसाब से हमारा domain name हो गया, हमने web hosting ले लिया है अब web hosting में 2-3 चीज़े हमें complete करनी है, पहले चीज़ तो है wordpress installation wordpress basically एक tool है, जिसकी help से आप एक successful blog बना सकते हो और बिना coding के आपना blog setup कर सकते हो, तो अगला step क्या होगा, हमें अपने hosting अर account में login करना है login करने के लिए, यह तो top पे देखो login का button यहाँ पहले से दिख रहा है, यहाँ मैं सीधा open करूंगा hostinger.in, hostinger.in, ठीक है, जैसे हम इस homepage पे आएंगे, top right corner पे menu का icon है और यहाँ पर login का button मुझे bottom में मिल जाता है, आप देखने आपके end पे कहाँ पे login का button आ रहा है फिर आप अपने account में login करोगे, यह मैंने अपने hostinger account में login कर लिया, जब आप login करोगे, आपको इसी तरह का dashboard वगरा दिखाई देगा मेरे पास business plan है, 4 years का plan है, अभी right now 2023 चल रहा है, जिस वक्त मैं इस video का record कर रहा हूँ 2027 में यह plan expire हो जाएगा, तो मझे मालू है business plan के कितने ज़्यादा benefits हैं, इसलिए मैंने business plan 4 साल का लिया है सीधा अब आपने hosting तो ले लिया, आपको free वारा domain कैसे मिलेगा, इसके लिए top right corner पे आप देखो, three little lines दिख रही हैं, इस पर आप click करोगे then after आपको domains वाले menu पे जाना है, इसके बाद get a new domain पे आपको click करना होता है, now यहाँ पर आपको एक box मिलेगा, जिसके अंदर आप अपने desired domain name put करते हो, आपको जो भी domain name समझ में आ रहा है, आपकी website के लिए, आपके blog के लिए, उसको आप यहाँ पे type करोगे, जैसे माल लो आ आपको अपने blog के लिए यह वाले domain name समझ में आ रहा है, आपको एक चीज़ का ध्यान देना domain name का rule होता है, आप domain name के बीच में space नहीं add कर सकते हैं, मैं ऐसा नहीं कर सकता, cars फिर space 247.com ऐसा नहीं होगा, domain name में space नहीं आता है, हलांगी आप hyphen use कर सकते हो, जो minus वाले symbol होता है अब सर्च करते हैं, अगर इस domain को किसी और ने नहीं लिया होगा, तो हमें मिलेगा, किसी और ने ले रखा होगा, तो हम इसको नहीं ले पाएंगे, right now आप top पे देखो, एक message आ रहा है, cars247.com is already taken, यह domain किसी और को पहले ही मिल चुका है, बट इसका alternative मुझे hostinger दिखा रहा ह जैसे car247.io, यह domain name available है, अब मेरे end पे तो भाई यहाँ पे price हा रही है, 3390 रुपए का domain है, हो सकता है, आपके end पे भी यह domain आपको free ना मिले, .com.in वगरा तो आपको free मिल जाते हैं, कुछ और alternatives हैं, जैसे कि carsunlimited247.com, मालो यह वाला domain name आपको पसंद आया है, अब मेरे end पे 799 परियर का दिखा रहा है, क्योंकि मुझे free वाला domain पहले ही मिल चुका है, आपके end पे यहाँ पे ऐसा कुछ आएगा, get this domain for free, या claim this domain for free, उस button पे click कर देना, यह वाला domain name या जो भी domain name आपने choose किया है, वो आपकी web hosting से link हो जाएगा, तो अब बार ही आती है, कि हमें WordPress अपन विंडो में आपको open करके दिखा हूँ, how to search.in, ठीक है, I think search के spelling गलत हो गई, s-e-a-r-c-h.in, ठीक, search करते हैं, तो अभी right now आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या आ रहा है, hostinger के default page आ रहा है, how to search.in, और basically hostinger का यह एक landing page होता है, जब हम WordPress इस domain पे install करेंगे, तो एक basic सी website बनके आने लग जाएगी, WordPress कैसे install करते हैं, फिर इसे top right corner पे lines पे आप click करोगे, आपको जाना होगा websites वाले menu पे, इसके बाद हम scroll down करेंगे, आपको यह वाला option मिलेगा, create or migrate a website, इस पर आप click करोगे, now अब यह आपसे पूछ रहा है, what is your website type, किस तरह की website बनाने वाले हो, त hostinger पे shift करना है, हमें नया blog बनाना है, जो कि website है, तो यहाँ पे आप इस वाले option को ही choose करोगे, अब यहाँ पर platform चूज करने का option आ रहा है, of course हमें WordPress ही choose करना है, hostinger में भी AI वाला feature भी आगया, WordPress के साथ में, तो आप simply इस वाले option को choose करोगे, now, जो आप blog बनाने वाले हो, ब्ल की login details, जो आपको किसी के साथ share नहीं करनी है, तो administrator email में आप अपना working email address डाल देना, spelling mistake मत करना, password में एक strong password create कर दो, okay, इसके बाद simply continue करेंगे, अब यह आप से कुछ plugins add करने के लिए कहेगा, plugins छोड़े उड़े softwares होते हैं, जो आपकी website में, आपके blog में कुछ features को integrate करने का का करते हैं, फिलाल अभी हमें इन में से किसी भी plugin की जरूरत नहीं है, तो आप simply skip I will manage later पे click करोगे, similarly यहाँ पे यह लुक और फील की बात कर रहा है, कि आप अपना blog कैसा दिखाना चाहते हो, अब वैसे तो हम यहाँ से कोई theme यूज करते नहीं है, लेकिन यहाँ पे generate press theme का option पहले से ही आ रहा है, तो आप चाहो तो यहाँ पे generate press को simply select करके install कर सकते हैं, यहाँ बाद में भी install कर सकते हैं, तो फिलाल इस option को भी हम skip कर देंगे, now at last यहाँ पे content वाल option आगे, इसे भी आप skip करोगे, अब यह आप से पूछेगा कि अपना domain name choose करो, जिसके उपर आप WordPress install क करना चाहते हो, drop down में मेरा domain name पहले से दिख रहा है, आपका domain name भी ऐसी कुछ दिख रहा होगा, simply select पे हम click कर देंगे, तो बस यही process है, और WordPress हमारे domain name पर install हो जाता है, उसके बाद वापस आप hostinger की website पे आ जाओगे, मतलब आपने dashboard को open करोगे, top right corner पे lines दिख रही हैं आपको simplest पे आप click करना, websites वाले menu पे आप जाओगे, तो यहाँ पे देखो आपको howtosearch.in जैसे मेरा domain name है, यह दिख रहा है, आपने जो भी domain name चूज किया होगा, वो ऐसा कुछ दिखाई दे रहा होगा, ठीक, हमने WordPress भी install कर लिया है, hosting domain सब कुछ setup हो गया, अब install करेंगे एक light weighted theme, उससे पहले हमने WordPress अभी install किया है, चेक करते हैं कि हमारी website देख कैसी रही है, तो एक काम करता हूँ में एक new tab open करूँगा, और यहाँ पर howtosearch.in ओपन करके देखते हैं, तो यह आप देखो, इससे पहले hostinger का landing page दिख रहा था, बट अभी right now एक basic सा blog बन करके आ गया है, जि WordPress की 2023 नाम की theme है, जो कुछ ऐसा content show करती है, तो यह हमारा blog setup हो चुका है, अब बात करते हैं कि हम login कैसे करेंगे इस website में इस blog में ताकि हम अपना blog post लिख सकें, उसके लिए आपको अपने domain name के आगे लगाना होता है forward slash, फिर आप लगाएंगे wp-admin, जैसी आप इसको type करके औ आपने WordPress के installation के time पे create की थी, तो मैंने create की थी सद्दामकासिम.com, और हम password एंटर करेंगे, ओल राइट, इसके बाद हम simply login कर लेंगे, जब तक login हो रहा है, प्लीज फटाफट चैनल को subscribe करके वडियो को like कर दीजे, तो यह basically हमारा WordPress का dashboard है, जहां पे बड़े बड़े अक्षरो में लिखा है, welcome to WordPress, okay, now, अभी हमें एक theme install करना है, theme install करने के लिए आप क्या करोगे, top left corner पर three lines मिल रही है, click करते हैं, इसके बाद आपको जाना है appearance में, और appearance में आपको themes वाला option मिलता है, तो इस page से आप नईने themes install कर सकते हो, अभी right now 2023 नाम की theme installed है, जैसे साल बदलता है na, WordPress वाले उसी नाम से एक theme launch कर देते हैं, अभी 2023 चल रहा है, तो 2023, next year 2024 आजाएगा, 2024 नाम की theme आजाएगी, नई theme install करने के लिए उपर add new पे आप click करोगे, इसके बाद search box में आप type कर दो किसी भी theme का नाम, जैसे हम यहाँ पर use करेंगे, G-E-N-E-R-A-T-E-P-R-E-S, generate press block के लि activate भी करना होता है, तो यह मैंने इस theme को activate कर दिया, अब एक काम करते हैं, new tab में चलते हैं, पहले हमारी यह वाली theme installed or activated थी, 2023 नाम की theme थी, तो ऐसा हमारा website यह blog दिख रहा था, अब एक बार इस page को refresh करके देख लेते हैं, main domain open करेंगे, यह काम करते हैं, new tab में open करते हैं, एक न हलांकि उतना better नहीं है, कोई issue नहीं है, blogging case में designing matter नहीं करती है, blogging case में सिर्फ content matter करता है, और कितनी fast आपका blog load हो रहा है, that really matters in ranking as well, तो हमें ध्यान देना होता है, कि हमेशा lightweight theme यूज करेंगे, और जो images हैं वो optimized होने चाहिए, अब बाकि सारा focus आपका content पे ही होना चाहिए, आगे बढ़ते हैं, अब हमारे plan के हिसाब से, हमने theme तो install कर ली है, अब कुछ plugins को install करेंगे, तो plugins install करने के लिए वापस हम WordPress के dashboard में जाएंगे, top left corner पे three little lines से इसके आप click करोगे, इसके बाद हमें मिलता है plugins वाला option, let's click on it, and then after installed plugins पे पहले हम जाएंगे, जब आप WordPress first time install करते हो, तो पहले से ही कुछ plugins आपको installed मिलेंगे, इन्हें आपने install नहीं किया है, जैसे hostinger नाम को एक plugin है जो पहले से installed है, hostinger AI assistant पहले से installed है, light speed cache plugin ये पहले से installed है, अगर आपको hostinger और hostinger AI assistant रखना हो तो रखो, otherwise इसकी फिलाल इतनी need नहीं पढ़ने वाली है, blogging की case में, हम दोनो plugin को check करके, उपर देखो, यहाँ पर दिया होगा, उपर तो option नहीं है, नीचे, bulk actions, इस पे हम जाएंगे, सबसे पहले किसी भी plugin को delete करना है, तो पहले आपको उसे deactivate करना होता है, हमने दोनों plugins को deactivate किया, फिर से हम select करेंगे दोनों को, अब हम दोनों plugins को एक साथ delete कर सकते है like this, okay कर दीजे, तो आपको कोशिश करना है, कम से कम plugins आप use करो, बस जो plugins काम के हैं, उसे अपने blog में रखो, extra plugins को आप अपने blog से हटा दोगे, अब एक नया plugin इंस्टॉल करने के लिए, सबसे top पे आपको add new का button मिलेगा, let's click on it, हम पहले elementor और elementor pro install करेंगे, elementor basically एक page builder plugin है, जिसमें बिना coding के आप अपने web pages के designing कर सकते हो, मैंने आपसे पहले ही वादा किया था, कि अगर आपने hostinger से मेरा affiliate link यूज़ करके web hosting ली होगी, तो मैं आपको elementor pro plugin और कुछ और भी other plugins absolutely free provide करूँगा, वो सारे plugins में आपको google drive में provide करूँगा, ठीक है, आप अपने computer पो से download भ ही installed है, तो पहले हम search plugin में जा करके search करेंगे e-l-e-m-e-n-t-o-r, ये elementor का free version हम search करने हैं, बस आपको इतना ही type कर देना होता है, और यहाँ पर आपको मिलेगा elementor website builder, simply आप इस plugin को install करके पहले तो activate करूगे, elementor pro के साथ elementor का free version होना बेहत जरूरी है, अब इस plugin को हम activate करेंग so ये free version activate हो जुका है, हो सकता है आपको इस तरह की screen दिखाई देगी, तो simply top right corner पे कहीं पर एक button दिया होगा page को बंद करने का, अगर नहीं दिख रहा है button तो कोई issue नहीं है, आप simply एक काम करना, सबसे top पे आप जाओगे, सीधा address bar में, और यहाँ पर extra जितना भी slug है, इन स laptop पे computer होता ना, तो easily हम किसी भी page को बंद कर सकते थे, तो इसलिए लोग recommend करते हैं, कि laptop पे desktop है तो better है, बट जिसके पास नहीं है, तो वो तो mobile phone से कर ही सकता है, तो अभी हमने Elementor का free version पे install कर लिया, अब हम वापस फिर से plugins पे जाएंगे, add new पे click करेंगे, अब Elementor का premium version install करें उसे आप अपने mobile बगराबे download कर लेना, अब उस plugin को हमें upload करना है, तो आप simply upload plugin वाले बटन पे click करोगे, choose file में आपको जाना है, जैसे मेरे phone पे देखिए, already दोनो plugins पहले सही downloaded है, Elementor pro version है, और generate press का premium plugin है, दोनो plugins हैं, ध्यान रखिएगा, कई बालोग mistake कर रहे हैं, जो generate press premium का मैं plugin provide करता हूं, उसे वो theme में install करते हैं, और फिक कहते हैं कि style sheet का issue आ रहा है, दोनों को आपको plugins में जाके ही install करना है, तो पहले हम Elementor को choose करेंगे, इसके बाद install now पे click कर दीजे, तो Elementor pro version हमारी website में install हो गया, इसे मैंने activate कर दिया, इसी तरह से आपको generate press का premium plugin है, उसे भी upload क करके install करना है, पहले हम add new करेंगे, upload files में जाएंगे, choose file, यह रहा generate press, and then install now, and after that we have to activate, it simple है, ठीक है, तो दोनों plugins को हमें install करके activate करना होता है, अब अगला step है, I think मैंने एक miss कर दिया है, यहाँ पर point, जो बेहत जरूरी point था, we have to publish a real post, हमें एक real post लिखनी है, उसके बाद हम feature design करेंगे, अब एक नया post लिखते कैसे हैं, इसके लिए आपको फिर से lines पे click करना है, यह दिया हुआ post वाला section, post पे आप जाओगे, and then add new पे आपको click करना होता है, इस तरह एक pop-up के सामने आ जाएगा, इससे आप बंद कर देना, यह add title देख रहे हैं आप basically, इस add title वाले box म आप कोई भी title add कर सकते हो, लेकिन अभी write न, अगर आप नेरा keypad दिखोगे न, पूरा का पूरा English में है, अगर मैं यहाँ पर type करूँ, आप कैसे हो, English में ही लिखा हुआ है, हिंदी में convert नहीं हुआ, इसको कैसे fix करेंगे, इसको fix करने के लिए एक free plugin फिर से हमें install करना है, तो वापस चलते हैं, wordpress के dashboard हम plugins में जाएंगे, add new पे हम click करेंगे, इसके बाद search plugin वाले box के अंदर आपको type करना है, wphindi, all one word कोई space बीच में नहीं आएगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, सिर्फ आपको एक ही plugin देखने को मिलेगा, wp-hindi type in Hindi in wordpress, बस install करके इस plugin को फटा पोस्ट को लिखना, अब मालीज हमारी पोस्ट का title है, best cars under rupees 7 lakhs, ठीक है, यह तो हमारा title हो गया, इसके बाद आपको जाना है, start typing ही Hindi वाले box में यहाँ पे, या तो आप यहाँ पे click करो, या फिर आप simply इस plus वाले box पे click करना, और यहां search box में आपको search करना है, wphindi, तो यह आ देखो अब आप right hand side पे disable wphindi का option आने लग गया, मतलब अभी right now wphindi enable है, अब यहाँ पे आप कुछ भी type कर सकते हो, जहाँ पे cursor आपका दिख रहा है, अब मालो मुझे ऐसा कुछ लिखना है, ऐसा, तो simply ऐसे लिखना है, AISA, ऐसा, then D-E-S-H, देखो हिंदी में convert हो रहा है, जहाँ auto mobile सिर्फ परिवहन का साधन ही नहीं बलकी ठीक है, इस तरह से आप English words को easily हिंदी में translate कर सकते हो, यह plugin बड़े कमाल का है, disable wp जैसे लिखा है यहाँ पे, अगर आप इसको disable कर दोगे, माल लो आपको कोई keyword है, जो English में लिखना है, तो आप क्या करो, space पहले push करोगे, disable wp हिंदी कर दो, अब अगर आप कोई keyword यहाँ पे लिखते हो, जैसे माल लीजे मैं लिखता हूँ, best cars, b-e-s-t, c-a-r-s, दो को हिंदी में convert नहीं हुआ, और एक चीज़ का और ध्यान देन है, जब आप कोई word लिखते हो, उसके बाद जब space push करोगे, तब वो word हिंदी में convert होता है, अगर यह plugin का option enabled है, तो, और disable आपने जब कर रखा है, तो obvious सी बात है, English में लिखोगे, तो English में ही लिखा रहेगा, फिर से माल लो आपको आगे के words हिंदी में लिखने हैं, तो आप enable कर दो, enable WP Hindi, फिर यहाँ पर आप कुछ भी type करोगे, तो वो अपने अप हिंदी में convert होता रहेगा, हम ऐसा कोई लिख सकते हैं, 7 लाग रूपिये में, यह धिर धिर लिखना होता है, वह बहुत fast लिख गया यहाँ पर, R-U-P-Y-E, रूपिये में, U-P-L-A-B-D-H है जब आप full stop लगा होगे तो अपने अब vertical line आ जाती है तो इस तरह से आप easy तरीके से कोई भी हिंदी ब्लॉग start कर सकते हो सिर्फ अपने mobile phone से it's really very very simple बहुत आसान है बहुत easy है अब बात करते हैं कि हम images कैसे design करेंगे लिखना तो आपको समझ में आगेने कैसे लिखना है बाकी chat gpt की आप पूरी help ले सकते हो content planning करने में मैंने आपको content लिखने का idea यहाँ पे दे दिया है कैसे लिखना होता है अब अगर आप content planning नहीं कर पा रहे हो आपने keyword तो चूज कर लिया है best cars under 7 lakh rupees लेकिन आपको नहीं समझ में आ रहा है कि इस title के under में क्या blog post में लिखें तो आप chat gpt के help लेके पूरा content plan कर सकते हो और एक बड़िया blog post easy तरीका से हिंदी में अपने mobile phone से लिख सकते हो अगर आपको chat gpt यूज करना नहीं आता है तो ये वीडियो में already पहले ही बना चुका हूँ जिसमें म वीडियो के बाद जाके अब इस वीडियो को भी जरूर देखिएगा link मैंने नीचे description में दे दिया है अब वापस आते हैं topic के उपर अब मान लिजे ये तो एक post है basically आपने text वगरा लिख दिया है खाली text लिखने से काम नहीं चलेगा आपको उसमें images भी put करनी होती है बिना images के ना कोई भी post बढ़िया नहीं लगता तो अभी एक काम करें इस post को और आपको live करना है तो सबसे top पे देखो publish का button दिख रहा है publish पे click कर दो confirmation मांगेगा फिर से publish पे click कर देना ये post live हो चुकी है आपके जो blog था ये domain था उसके उपर अब एक बार best cars under 7 lakh पर हम click करेंगे त refresh कर लो इस page को एक बार hard refresh करते हैं अब अभी right now हमने देखा यहाँ पर oops that page can't be found ये दिक्कत आपके साथ भी आ सकती है मैं आपको समझाता हूँ ये issue क्यों आ रहा है देखो जो हमारा web browser है न वो English words को ही support करता है हमने जब title यहाँ पर create किया था title में ये rupees का symbol basically हमने use कर लिया ह browser समझी नहीं पा रहा है symbol का मतलब क्या है तो हमें हमेशा title में जो कुछ भी लिखा हुआ है वो तो आप चाहो तो हिंदी English में लिख सकते हो लेकिन जो link रहेगा इस particular post का उस link में कोई भी Hindi word नहीं आना चाहिए वो English word ही आना चाहिए तो अब हम कैसे fix करेंगे इस issue को आपको तो देखो top right corner पर यह box दिख रहा होगा इस पर आप click करोगे then after आपको summary में जाना है और यहाँ पर देखो दिया हुआ URL अगर आप गौर से देखोगे तो देखो यह post का पूरा URL है best cars under के बाद rupees का symbol लगा है तो हमें इसे हटाना होगा हम RS लिख सकते हैं तो यहाँ पर आप date पर बस click कर देना तो यहाँ पर देखो post updated आगया view post पर click करते हैं अब यह post आपको दिखने लग गई इस से पहले oops वाला message आ रहा था page not found अभी right now आपको यहाँ पर post दिखाई दे रही है अब इस post का आप easily read कर सकते हैं कोई भी user read कर सकता है बाकी अलड़ी detail में पूरा कैसे लिखना होता है बात करते हैं कि आप featured image कैसे design करोगे खाली post में text लिख देने से काम नहीं बनेगा तो हम यहाँ पर use करेंगे canva canva एक free of cost tool है जिसको use करके आप featured images design कर सकते हो तो उसके लिए आप अपने play store में चले जाना मेरा iPhone है तो basically यहाँ पर app store में open करूंगा और search box में search करेंगे canva आप अपने play store में यही search करेंगे canva okay so यहाँ पर आप देखो canva design photo video simply आप इस tool को install कर लेना अपने mobile phone पर बढ़िया tool है इसे open कर लेते हैं अब यह sign up का option माँगेगा gmail से facebook अगरा से आप sign up कर सकते हो तो मैं आप गमेल से sign up करूंगा so हमारा account successfully canva पर बन चु कर दीजिए और कोई query question है you can let me know in the comment section तो यह basically canva का free tool हम यहाँ पर use करने वाले है अब एक नई image design करने के लिए आपको इस plus पर click करना होता है bottom में plus दिया हुआ है अब यह आप से पूछे का size क्या रहने वाला है उस particular image का आपको हमेशा ध्यान देना है जो featured image होती है basically thumbnail type image होती है width जादा होगी height कम होगी तो यहाँ पर आपको custom size choose करना है width वाले box में आप ऐसा कुछ type कर सकते हो जैसे कि 1280 pixels की width हो गई height हमेशा कम रखनी है जैसे कि 720 pixels ठीक है तो 1280 by 720 pixels की इमेज हम design करने वाले है create new design पे आपको click कर देना है आपका designing panel open हो जाएगा यहाँ पे preview भी दिख इसमें आप सब कुछ design कर सकते हो अब जैसे मान लीजे आपको car related एक featured image design करनी है तो वैसे यहाँ पर कई सरे templates भी आपको free of cost यूज़ करने को मिल जाते हैं paid भी है free भी है जैसे कोई भी ऐसा template जिसमें pro लिखा हुआ है जिसमें pro लिखा हुआ है मतलब इसको आप use नहीं कर सक है उसे आप use कर सकते हो काफी सरे templates आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं अब मुझे cars related सर्च करना है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा और return या enter पर click कर देते हैं तो देखो यहाँ पर cars related काफी सरे templates हमारे सामने आ गये हैं अब कोई ऐसा template जो हम use कर सकें तो उसको find out कर करते हैं जैसे कि यह वाला सही लग रहा है car restoration वाला हाँ इसे use करते हैं simply आप एक click करोगे और देखो यहाँ पर आ गया यह अब आप किसी भी text को change कर सकते हो बस आपको इस text पर click करना होता है double tap करोगे देखो editing screen enable हो गई है यहाँ पर ऐसा कुछ लिख सकते हैं best cars and then under और यहा rupees 7 lakhs ठीक है बाकी यह EPS 03 वगरा लिखा है आप चाहो तो इसे delete भी कर सकते है episode 3 वगरा car की image change करनी है तो simply आप car को tap करोगे इसके बाद replace का देखो नीचे option आ रहा है replace पर click कर देना अगर आप पर mobile phone पर कोई image है तो आप उसे simply uploads में जा करके यहाँ से upload भी कर सकते हो या फिर आप चाहो तो simply इसी image को भी use करो कोई copyright का issue नहीं आने वाला है 100% copyright free यह images होती है अब इस image को मुझे download करना है तो कैसे download करते हैं top right corner पर आपको यहाँ पर नहीं एक arrow type का option दिख रहा है इस पर आप click करोगे then download का option आ गया let's click on it इसके बाद make sure file type आपका png ही रहना चाहिए and then download पर click कर दीजे तो 1280720 pixel में यह image आपके mobile phone पर download हो जाएगी अब इसको हम set करेंगे अपने blog में एक बार allow कर देता हूँ and then save image का option मेरे end पर आ गया यह image मेरे mobile phone पर save हो गई अब वापस चलते हैं अपने blog पर तो यह है हमारा blog WordPress का dashboard पर हमें जाना होगा तो dashboard वापस हम यहाँ स open कर सकते हैं then after फिर से post में जाएंगे and then all post पर click करेंगे यह रही वो post best cars under 7 lakh आप edit करोगे इसके बाद फिर से आपको top right corner पर boxes पर click करना होता है then post वाले tap पर जाना left में post है इस पर आप जाओगे scroll down करो तो यहाँ पर देखो featured image का option आ रहा है simply set featured image पर click करके select files में जाएंगे औ all right so यह वो image है मैंने add कर दिया यह media library में upload हो जाएगी फिर नीचे वाले set featured image बटन पर आप click कर दो देखो featured image यहाँ पर आ चुकी है फिर से इस page को बंद करके आपको post को update करना होता है view post पर चलते हैं देखो image भी दिखने लग गई तो इस तरह से आप images भी design कर सकते हो content भी write क हमारे plan के हिसाब से अगला काम है कि हमें कुछ legal pages create करने होंगे अब legal pages क्या है basically देखो आप blog क्यों बनाना चाहते हो blog से कमाई करनी है इसलिए blog बना रहे हैं कमाई सबसे पहले कैसे हो सकती है google adsense से हो सकती है google adsense का approval कप मिलेगा जब आपका blog google adsense की सारी policies को fulfill करेगा तो एक policy यह भी है कि आपके blog के उपर सारे legal pages available होने चाहिए with content जैसे कि about us, contact us है, disclaimer है, privacy policy है, terms of service है, terms of conditions वगरा कहते हैं ऐसे कुछ legal pages आपके blog पे available होने ही चाहिए pages कैसे create करते हैं, wordpress के dashboard में जाना है, यह दिया हुआ pages वाला section, add new पे click कर देना, title वाले box में आपको page का नाम type कर देना, जैसे कि about us, about us, छीक है, और यहाँ नीजे type to choose a blog, इस पे आप click करोगे, तो आप अपने बारे में कुछ भी लिख सकते हो, जैसे, मैं लिख देता हूँ मैं नेम इस सद्दाम कासिम, and I am a wordpress developer, ठीक है, जितनी ज्यादा details आप अपने बारे में provide कर सकते हो, उतनी details आप यहाँ पे put करो, सारी real information ही होने चाहिए, तभी आप Google AdSense का approval मिलने के chances बढ़ जाते हैं, मतलब आपकी application reject नहीं होगी, फिर आप page को publish कर देना, अब Google AdSense सिफ legal pages create करने से ही नहीं मिलता है, कई सारी और भी important चीजे हैं जिसका आपको ध्यान देना पड़ेगा, तो मैंने ये वीडियो पहले ही बना रखा है, जिसमें detail में मैंने समझाया है, कि आपको Google AdSense का approval कैसे मिलेगा, 10 important points बताएं, तो जिन लोग को Google AdSense का approval अभी तक नहीं मिला है, या आपने कभी apply ही नहीं किया, first time है, तो इस वीडियो को जाके जरूर देखना, link description में मिलेगा, 10 important points है, उनको fulfill जरूर कर लेना, उसके बाद ही Google AdSense के लिए apply करना, maximum chances हैं कि आपको approval मिल ही जाएगा, ठीक है, तो एक page तो हमने ये वाला ready कर लिया, page को publish कर दिया, वापस फिर से all pages पे जाएंगे, देखो, about us वाला page हमारा create हो चुका है, इसी तरह से add new पे click कर दिना, सबसे top पे, फिर contact us है, disclaimer है, terms of service है, इस तरह कई सारे pages है, उन्हें आप create करते जाओगे, अपना real content ही put करना, contact page रहेगा, तो वहाँ पे contact की सारी detail आपको put कर देनी है, अब रही बात कि disclaimer वाले page पे क्या content जाएगा, या terms of service पे क्या content जाएगा, तो जो chat GPT वाला मैंने video आपको बताया है न, उसमें सारे चीज़े मैंने detail में समझाएं कि आप chat GPT से कैसे content write करवा सकते हो, तो उस video को जरूर देखना, उसका भी link मैंने video को description में पहले ही दिया हुआ है, ठी यूजर को तो नहीं मालूम है न, अब यूजर हमारे blog तक कैसे पहुँचेगा, Google की help से पहुँचेगा, और हमारा blog गूगल पे तभी rank करेगा, जब हमने proper SEO किया होगा, तो अब SEO करने के लिए, या SEO issues को fix करने के लिए, हम एक नया plugin install करने वाले हैं, आपको plugins में जाके add new प लाफी help करेगा, ये रहा rank math plugin, install करके बस इसे आप activate कर लेना, जब तक ये plugin install हो रहा है, जरूरी information आपको बता दू में, देखो SEO basically एक दिन का process नहीं होता है, ऐसा नहीं कि आपने खाली rank math plugin को install करके activate कर दिया, और आपका काम खतम हो गया, आपका article rank कर जाएगा, जी नहीं, ए अगर आप SEO के सारे factors को, सारे requirements को fulfill करोगे, तो maximum chances हैं कि आप easily Google के first page पे rank कर सकते हो, जैसे मेरे कई सारे keywords हैं, जो Google के first page पे rank करते हैं, मेरी blog post rank करती है, तो SEO करना जरूरी है, बस जो जरूरी चीज़े हैं, वो आप fulfill कीज़े, बाकी ranking easily आ जाएगी, ये plugin तो चलो मैंने install कर द advanced, advanced पहले से selected है, start wizard पे click कर देना, then after ये आप से कुछ अपकी website ये ब्लॉग के बारे में पूछेगा, how to search.in is a, ये क्या है how to search.in, personal blog है क्या है इसमें से, of course हमारा ये personal blog है, website का नाम यहाँ पे पूछ रहा है, आप यहाँ पे अपनी website का ये अपने blog का नाम टाइप कर दो, जैसे मैं यहाँ पे type करूँगा how to search, ठीक है, इसके बाद नीचे जैसे हम click करेंगे, ये वाला box अपने हाँ फुल्फिल हो जाता है, मतलब जो person, organization, name वाला box है, यहाँ पर आप canvas से एक logo design कर लेना, 112 by 112 pixel का, उससे आप upload कर देना, ये mandatory तो नहीं है, बट हाँ, good practices में आता है, logo आप upload कर दोगे, save and continue पे click करेंगे, इसके बाद Google services connect करने के लिए कह रहा है, फिलाले सो connect करने के ज़रूत नहीं है, skip step पे click कर दो, site maps, इसमें सारे options selected होने चाहिए, site map बहुत जरूरी है, site map एक file होती है, जो Google के bots को बताती है, कौनकों से link आपके blog पे, आपकी website पे available है, ता after SEO tweaks बगर है, सबको as it is छोड़ दीजे, save and continue पे click कीजे, plugin हमारा properly setup हो चुका है, return to dashboard वे आप click करोगे, वापस WordPress का dashboard आपके सामने open हो जाएगा, अब SEO हम पूरा इस वीडियो में cover up नहीं कर सकते, SEO बहुत lengthy process है, results लाने हैं, तो SEO प्रोपर तरीके सीखना होता है, मैंने पूरा आपको जाकर देख लीजेगा, जिसमें आप पूरा SEO सीख सकते हो, इसका भी लिंक आपको वीडियो के description में ही मिलेगा, उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके काम कर रहा होगा, मोबाइल से एक काम चलाओ नहीं कहूंगा, मैं एक अच्छा खासा blog बनाया जा सकता है, ब लैप्टॉप नहीं है, डेस्टॉप नहीं है, तो ये कोई barrier नहीं है, आपको बस मोबाइल फोन है, अटलिस आप स्टार्ट कर सकते हो, आप सीख सकते हो, आपका perfection आएगा, कई सारे लोग हैं जो मोबाइल से ही blogging करके अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं, बट उन्होंने मे मेहनत करने के लिए तयार हो, तभी hosting में investment करना, तभी आप time investment करना और मेहनत करना, क्यूंकि blogging से एक दिन में result नहीं आता है, कम से कम 3-4 मेने regular आपको मेहनत करने ही पड़ेगी, और day by day आपको improvement भी करना होगा, तो ये वीडियो कर पसंद आया है, तो प्लीज वीडियो को like क करके channel को subscribe जरूर कर दीजे, कोई भी doubt है, question है, query है, just let me know in the comment section, या अगर आप कोई अपने specific topic की उपर next video चाहते हो, तो भी आप मुझे comment करके बदा सकते हो, so इस video में इतना ही मिलते हैं, next video में,